Hello friends, welcome to my channel Sheetu Patel tips for women. और फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे कि यदि आपके, आपको भूख नहीं लगती है तो वो किन कारणों से नहीं लगती है और उसके लिए आप नारंगी का कैसे प्रयोग कर सकते हैं इसके बारे में। फ्रेंड्स, भूख ना लगना पेट की ही कई प्रकार की जो समस्याएं होती हैं उसकी वजह से होता है। पेट में अपच होना, गैस होना या कब्ज की शिकायत जिन लोगों को रहती है उन लोगों को भूख से अरुचि हो जाती है, यानी उन्हें खाने में अरुचि होती है और उन्हें भूख नहीं लगती। फ्रेंड्स, यदि आप नारंगी की कलियां जो होती हैं, नारंगी की कल, आप छील लीजिए और उसकी जो कलियां उसमें पिसी हुई सौंठ और थोड़ा सा काला नमक डालकर अगर आप खाते हैं तो एक सप्ताह में भी आपको अच्छी भूख लगने लगेगी। ऐसा पेट की जो समस्या है उसको दूर होने की वजह से होती है, यानी कि पेट आपका खुश रहेगा, ठीक रहेगा तो आपको भूख भी अच्छी लगने लगेगी। सुबह के समय आप, यदि आप खाली पेट दो नारंगी रोज़ खाते हैं तो इससे आपकी भूख अच्छी लगती है और इसके साथ ही पेट की जो समस्या है, जैसे पेट में गैस, अपच या कब्ज की जो समस्या है, पेट की कई तरह की गड़बड़ियों होती हैं जो, वो भी ठीक हो जाएगी और आपको अच्छी भूख लगेगी। तो फ्रेंड्स, आप दो नारंगी का सेवन कर सकते हैं, या तो फिर आप नारंगी में सौंठ और काला नमक मिलाकर अगर खाते हैं तो इससे उसका टेस्ट भी बढ़ जाएगा और आप उसे खा पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान टिप्स है। अगर आपको भूख नहीं लगती है या आपका पेट हमेशा ख़राब रहता है तो आप ये प्रयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।